Assalam o alaikum, welcome to My Channel SamraM Mustaqeem. Kaise hain ap sab? Aaj hum apne kitchen mein bahut hi zabardast recipe banane ja rahe hain. Bismillahirrahmanirrahim. Ab hum apni recipe start karte hain. Sabse pehle viewers, ye maine kadhai mein aadha cup ghee liya hai, isko main melt kar lungi bilkul low flame pe. Ab main isme add karungi do cup besan. Isme koi measuring ki aapko zaroorat nahi hai, ap kisi bhi katori se naap lein, do cup hone chahiye bas. Do cup besan add karne ke baad main isko achhi tareeke se mix kar lungi, ghee mein coat kar lungi. Ye dekhein, अच्छे तरीके से इसको मिक्स करते जाएंगे। जब इस तरीके से इसकी कुछ गुठलियाँ बनना शुरू हो जाएं तो आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बस इसको अच्छे तरीके से मिक्स करते जाना है। सब तरफ से मिक्स कीजिएगा, बस इसको मिक्स करते जाएंगे। और ये काम आपने बिल्कुल लो फ्लेम पे करना है। बहुत ज़बरदस्त recipe बनने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। ये देखें, अब हम इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड कप घी, यानी कि फोर टेबल स्पून। स्टार्टिंग में हमने आधा कप ऐड किया था, अब हमने फोर टेबल स्पून ऐड किए हैं। अब मैं इसको दोबारा अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। जब इस तरीके की कुछ थिक कंडीशन आ जाएगी तो हम इसमें बिल्कुल भी घी नहीं ऐड करेंगे। अब हमें इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनना है। इसके लिए चाहिए आपको मजबूत आर्म्स और पेशेंस। बस इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे जब तक कि इसकी खुशबू पूरे घर में ना फैल जाए। ये देखिए, इसको भूनते जाएंगे। दस मिनट के बाद व्यूवर्स ये देखें, इसकी कंडीशन कुछ इस तरीके से है। इसने घी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। व्यूवर्स, बेसन के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये आपकी हड्डियों के लिए, जोड़ों के लिए बहुत मुफीद होता है। सर्दियों में तो इसको खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। ये देखें, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करती जा रही हूँ मैं और इसका घी रिलीज़ होना शुरू हो रहा है। और एक मिनट के लिए भी अपने हैंड को नहीं रोकिएगा, मुस्तकिल स्टेयर करते रहिएगा, चलाते रहिएगा, वरना ये जल सकता है। बिल्कुल अपनी फ्लेम को लो रखिएगा। इसकी मेजरिंग कुछ इस तरीके से है कि दो कप बेसन में एक कप घी जाएगा। अगर आप तीन कप यूज़ कर रहे हैं तो डेढ़ कप घी जाएगा।
ये देखिए हमारे बेसन की कंडीशन हमें इस तरीके की चाहिए, बिल्कुल इसने घी रिलीज़ कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है, सिमली या तीन चार इलायची लीजिए और उसको कूट लीजिए या फिर मिक्सी जार में मिक्स कर लीजिए। इसको मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। पानी हमें इस तरीके से ऐड करना है कि हाथों में हमें पानी लेना है और इस तरीके से स्प्रिंकल करना है। इस तरीके से ये होगा कि इसके दाने बनेंगे। मैंने टू टेबल स्पून पानी लेके स्प्रिंकल किया है। ये देख सकते हैं पानी डालने से इसके दाने बन गए हैं। ये देखें कितने ज़बरदस्त दाने बने हैं। इसको मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। आप इस recipe को बहुत इंजॉय करेंगे। आप खुद खाएं, अपने बच्चों को खिलाएं और खाना खाने के बाद खाएं, सुन्नत नबवी है। ये देखिए हमें इस तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी। बस हमारी बेसन की अच्छी तरीके से बुनाई हो चुकी है। बेसन मिक्स करने से जो साइड के कॉर्नर्स ख़राब हुए हैं उसको ज़रा इग्नोर कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे पास स्पैचुला नहीं है। अगर स्पैचुला होता तो बिल्कुल क्लीन इसके कॉर्नर्स होते। अब हम इसको एक ट्रे में निकाल लेंगे और हमें ज़्यादा इसको ठंडा नहीं करना है, बस हमें इतना ठंडा करना है कि जब हम इसको हाथ लगाएं तो हमारे हाथ नहीं जले। बस हमें इसको इतना ठंडा करना है। जिस ट्रे में आप निकालेंगे उसको बिल्कुल भी ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ट्रे में निकाल लिया है। अब मैं इसको रूम टेम्परेचर में रखूँगी तकरीबन पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद व्यूवर्स हमारा बेसन ठंडा हो चुका है और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ एक कप पिसी हुई चीनी, यानी कि घर की चीनी है। इसको मैंने अच्छे तरीके से पीस लिया है। ये देखें बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर लिया है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मैंने एक कप चीनी ली है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा चीनी ऐड कर लीजिएगा, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। जिस तरीके से बाज़ार के लड्डू होते हैं इस तरीके की recipe है ये। अच्छे तरीके से इसको मिक्स करते जाना है। अब मैं इसमें आलमंड्स ऐड करूँगी। आपको जो पसंद है आप वो ऐड कर लीजिएगा, जैसे कि बादाम, पिस्ते, अखरोट, काजू, और इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। जब आप इसके लड्डू बनाएं तो आपको हाथों में घी भी ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है, वरना ज़्यादा ऑयली हो जाएंगे। अब मैं इसके लड्डू बनाऊंगी। ये देखें हमारे मज़ेदार से गोल मटोल लड्डू, ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और खाने में भी बहुत ही मज़ेदार है।
Ladduon के लिए आपकी बुनाई और घी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। ये देखें, इस तरीके से मैं बनाती जाऊंगी, फिर मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, हमारे मज़ेदार से गोल मटोल लड्डू तैयार हो चुके हैं। और जो बच्चे छोटा भीम का कार्टून देखते हैं उनके तो ये बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होंगे। आप उनको इस तरीके से बना के दें, बहुत ज़बरदस्त बने हैं। ये देखिए, आपका जब दिल चाहता है आप इसको खाएं और सर्दियों में तो मीठे का मज़ा ही अलग होता है। ये देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं हमारे लड्डू। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये अंदर से भी कितने ज़्यादा दानेदार हैं। starting में बुनाई करने से आपका हाथ थक जाएगा, लेकिन जब आप इसको खाएंगे तो आप अपनी सारी थकावट भूल जाएंगे। इस दौरान अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। ये आपकी तरफ से मोहब्बत होती है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये अंदर से भी कितने ज़्यादा दानेदार हैं। ये देखिए, अंदर से भी कितने ज़्यादा दानेदार हैं और बिल्कुल मार्केट जैसे बने हैं, जैसे हलवाइयों के लड्डू होते हैं। इस recipe को आपने लाजमी ट्राई करना है। अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।